सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे?
Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ पाव भाजी मसाले की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। हम सभी को पाव भाजी बहुत ही पसंद होती है। अगर पाव भाजी में परफेक्ट पाव भाजी मसाला ना पड़ा हो तो पाव भाजी खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं आती है। आज मैं आपके साथ एकदम Home made परफेक्ट पाव भाजी मसाले की रेसिपी को शेयर कर रही हूँ। जब आप इस मसाले से अपनी पाव भाजी बनाएंगे तो आपकी पाव भाजी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब बनेगी। तो आइए देखते हैं ये पाव भाजी मसाला कैसे बनेगा। पाव भाजी मसाला बनाने के लिए सबसे पहले हम कोई कढ़ाई या फिर पैन लेंगे। पैन को हमने गैस पर गर्म होने के लिए रख दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे फाइव टेबल स्पून के लगभग साबुत धनिया और इसमें हम डालेंगे टू टेबल स्पून सौंफ और टू टेबल स्पून डालेंगे हम इसमें जीरा। हमें इन तीनों मसालों को ड्राई रोस्ट करना है। हमें इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं रोस्ट करना है, बस हमें इनका कच्चापन ख़त्म करना है। आप जो भी मसाले यूज कीजिएगा उन्हें थोड़ी सी धूप में भी दिखा दीजिएगा, क्योंकि हम इससे मसाला बनाने वाले हैं। हमारा मसाला लंबे समय तक टिकाऊ रहे, इसलिए इन्हें धूप दिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम इन्हें कंटिन्यू चलाते हुए लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। जब आप इस पाव भाजी मसाले से अपनी पाव भाजी बनाएंगे तो आपकी पाव भाजी बहुत ही टेस्टी बनेगी। अगली बार आप जब भी पाव भाजी बनाएं तो घर पर ही मसाले को बनाकर पाव भाजी बनाइएगा। आपकी पाव भाजी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब बनेगी। यकीन मानिए घर में आपकी बहुत तारीफ़ होगी जब आप इस तरह से पाव भाजी मसाला घर पर बनाकर पाव भाजी बनाएंगे तो। और ये देखिए हमने मसाले को अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लिया है। मसाले से बहुत अच्छी खुशबू भी आने लगी है। अभी हम गैस को ऑफ कर देंगे और मसाले को हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और बाकी के मसालों को भी हम अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे। हम मसाले को इस प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं। मसालों को प्लेट में ट्रांसफ़र करने के बाद हमने वापस उसी पैन को फिर से रख दिया है गैस पे गर्म होने के लिए। अब इसमें हम डाल देंगे दो बड़ी इलायची। आप चाहें तो इसमें छोटी इलायची भी ऐड कर सकते हैं। पंद्रह बीस लौंग डाल देंगे और पंद्रह बीस हम डालेंगे इसमें काली मिर्च, सूखी लाल मिर्ची डाल देंगे, कुछ तेज़ पत्ते डाल देंगे और दालचीनी डाल देंगे। दालचीनी से पाव भाजी मसाले में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, इसे आप ज़रूर डालिएगा। अब हम इन सारे मसालों को कंटिन्यू चलाते हुए लो फ्लेम पर ड्राई रोस्ट कर लेंगे। अब आप ये कहेंगे कि हमने इन मसालों को पहले वाले के साथ में क्यों नहीं रोस्ट किया। ये मसाले जल्दी रोस्ट हो जाते हैं और जो हमने पहले मसाले रोस्ट किए थे उसको रोस्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अगर हम साथ में रोस्ट करेंगे तो ये मसाले जलने लगते हैं, तो इसलिए हम इन्हें बाद में ही रोस्ट करेंगे। और ये देखिए हमने इन मसालों को कंटिन्यू चलाते हुए दो मिनट तक रोस्ट कर लिया है। इसमें से अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे भी हम प्लेट में ट्रांसफ़र करके इसे ठंडा कर लेंगे।
हम इन सारे मसालों को ठंडा होने के बाद ही पीसेंगे, गरम पर नहीं पीसेंगे। अब इसे हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडे हो जाएंगे तब इन्हें हम मिक्सी में डालकर पीस लेंगे। और ये देखिए मसाले हमारे अच्छे से ठंडे हो गए हैं। अब इन्हें हम ग्राइंडिंग जार में डालकर इन्हें हम पीस लेंगे। हमने यहाँ पर ये छोटा वाला चटनी वाला जार लिया है, इसमें मसाले अच्छे से पीस जाते हैं। हम इन सारे मसालों को साथ में ही पीसेंगे, अलग-अलग नहीं पीसेंगे। मसालों को जार में डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे काला नमक। काला नमक इसमें पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आपकी इच्छा हो तो डालिए, नहीं तो रहने दीजिए। पर काला नमक डालने से PavBhaji मसाले में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अब हम ढक्कन को लगाकर इसे हम पीस लेते हैं। और ये देखिए हमने PavBhaji मसाले को अच्छे से पीस लिया है। इसका टेक्सचर एकदम मार्केट वाले PavBhaji मसाले की तरह ही आया है। PavBhaji मसाले को हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप इस PavBhaji मसाले को किसी भी एयरटाइट कंटेनर में भरकर रख दीजिए। पाँच से छः महीने तक आप यूज करिए, ये ख़राब नहीं होगा। आप इसे PavBhaji बनाकर खाइए, मसाला पाव बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनता है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा और साथ ही अगर आप हमारे चैनल में नए मेहमान हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe करिएगा इसी तरह की नई वीडियो देखने के लिए। और मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आगे आप कौन सी नई रेसिपी देखना चाहते हैं।
और अपने एक्सपीरियंस मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर करें। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.